Hi everyone, welcome to engineers wallah। कैसे हो आप लोग? आई होप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज आप लोगों के लिए एक नया जॉब अपडेट लेकर आई हूँ और आज का जो ये जॉब अपडेट है इसमें Civil Engineering, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल ये सभी ब्रांच एप्लीकेबल है। तो बने रहिए इस सेशन में। तो देखते हैं कहाँ कितनी वैकेंसीज आई है और कब हम अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देखेंगे West Bengal Municipal Service Commission ने कुछ यहाँ पर एडवर्टीजमेंट निकाली है। तो सबसे पहले मैं Civil Engineering की बात करूंगी। यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो कि sub assistant engineer civil, sub assistant engineer civil की जो टोटल वैकेंसीज है वो कितनी है, 67 वैकेंसीज हैं। फॉर्म फिल होने कब से स्टार्ट होंगे, यहाँ पर लिखा है जो फॉर्म फिल होने हैं वो आपके फ्रॉम थर्टी फर्स्ट मार्च, इकतीस मार्च 2023 से स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, एप्लीकेशन जो फॉर्म फिल होना स्टार्ट होंगे। अब अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है Civil Engineering ब्रांच से तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। लेकिन यहाँ पर एक और पॉइंट हाईलाइट किया है कि कैंडिडेट्स हैविंग हायर क्वालिफिकेशन, तो अगर आपने डिप्लोमा ना करके डायरेक्ट बीटेक कर रखा है, हायर क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। इंपॉर्टेंट आता है कि आपका एज का लिमिट क्या है यहाँ पर, तो जो आपका फर्स्ट जनवरी को आपका एज जो है वो 37 ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद अगर हम एप्लीकेशन फॉर्म की एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए वो टोटल फीस 200 है और एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को सिर्फ प्रोसेसिंग फी मतलब 50 रुपीज चार्ज करना है। अब अगर हम मोड ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें, जो एग्जामिनेशन, जो आपका एग्जाम होगा वो सिर्फ कोलकाता में हो सक होगा आपका, ठीक है। और बोला है कि दो स्टेजेस में होगा। पहला हमारा रिटन टेस्ट होगा जो multiple choice objective type question होगा जिसमें पूछे जाएंगे, और दूसरा पर्सनैलिटी टेस्ट होगा। तो दो टेस्ट होंगे। रिटन टेस्ट के 200 मार्क्स है, पर्सनैलिटी टेस्ट के आपके 40 मार्क्स है। जो रिटन टेस्ट है वो साफ-साफ मेंशन है कि कितना कैसा मार्क्स और टाइम क्या है। तो ओएमआर बेस्ड रिटन टेस्ट है 200 मार्क्स का, जिसमें 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। और जी हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है। हर एक क्वेश्चन हमारा 2 मार्क्स का होगा and there will be negative marking of 1। तो एक आपका हर एक क्वेश्चन में एक नेगेटिव मार्किंग होगी अगर आप, अ, इनकरेक्ट आंसर देते हो, ठीक है। और क्वेश्चन जो होंगे वो हमारे इंग्लिश में भी होंगे और टाइम जो दिया जाएगा इन 200 मार्क्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए वो आपको 2 आवर्स का दिया जाएगा। इसके बाद बात करें पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, जैसा बताया पर्सनैलिटी टेस्ट के टोटल 40 मार्क्स हैं। अब वो डिपेंड करता है, आप साफ साफ मेंशन है कि कितने कैंडिडेट्स को ये बुलाएंगे जब आपका पहला स्टेज क्वालिफाई हो जाएगा। तो जो पर्सनैलिटी टेस्ट है वो भी लिखा है कमीशन ऑफिस इन कलकत्ता, वहीं पर ही होगा ये test. Based on merit candidates of 4 times the number of vacancies, जितनी भी वैकेंसी है उसका 4 टाइम्स कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा for the verification of original documents. और आपके जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो कितने होने चाहिए? जनरल के लिए 45%, 40% फॉर ओबीसी और बाकी कैटेगरी के लिए 35% मेंशन किया है। और साथ में ये भी लिखा है इन्होंने कि आफ्टर द सेड वेरिफिकेशन, जब वेरिफिकेशन हो जाती है, eligible candidates of 3 time the number of vacancies, जितनी वैकेंसी थी उसका 3 गुना candidates will be called for merit basis for personality test. तो उसके बाद पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है कि अब जो हमारा रिटन टेस्ट होगा उसके लिए सिलेबस क्या रहेगा। तो सिलेबस जो Civil Engineering के लिए अप्लाई कर रहे हो, जो आपका diploma level examination in civil engineering as approved by AICTE, जो कोर्स आप डिप्लोमा में पढ़ते हो उसमें जो Civil Engineering के सब्जेक्ट्स हैं वही यहाँ पर एग्जाम में जो है वो पूछे जाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। लास्ट डेट जो है, लास्ट डेट हमारी थर्टीएथ अप्रैल है इस फॉर्म को फिल करने के लिए। जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अभी एप्लीकेशन जो है वो मैंने कहा कि अभी स्टार्ट नहीं हुई है, कुछ दिनों में स्टार्ट हो जाएगी थर्टी फर्स्ट मार्च से, तो तभी आप इसमें रजिस्टर कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं, बाकी सारे पॉइंट सेम है। अब जो आपका यहाँ पर Electrical Engineering की बात करें तो Electrical Engineering की टोटल 10 वैकेंसीज आई हैं, जिसमें जो कैटेगरी वाइज जो डिवाइड है वो यहाँ पर मेंशन है। सेम आपका क्वालिफिकेशन बोल रखा है, अगर डिप्लोमा सर्टिफिकेट है आपके पास electrical engineering from the state council of engineering and technical education, या फिर candidates having higher qualification in electrical engineering, वो भी एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। बाकी जो मैंने एज क्राइटेरिया वो सब बताया वो सब सेम रहेगा, एप्लीकेशन फीस भी सब कुछ सेम रहेगा। और अगर हम सिलेबस की बात करें तो आपका Electrical Engineering के लिए course content of diploma level examination in electrical engineering, तो मतलब डिप्लोमा में जो आप Civil Engineering पढ़ते हो, डिप्लोमा में जो आप Electrical Engineering पढ़ते हो वही पूछी जाएगी। एग्जाम का पैटर्न सेम रहेगा, written test 200 marks, personality test जो है वो 40 मार्क्स रहेगा। अगर मैं Mechanical Engineering की बात करूँ तो Mechanical Engineering की कितनी पोस्ट है, टोटल 10 पोस्ट है Mechanical Engineering की भी, तो इसके लिए भी सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, अगर आपने हायर डिग्री कर रखी है तो भी अप्लाई कर सकते हो। तो आपको लास्ट में अगर मैं समराइज करूं तो ये बाकी सारे पॉइंट्स कॉमन है, तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट मैंने आपको बता दी। यहाँ भी सिलेबस क्या है, course content of diploma level examination in mechanical engineering as approved by AICTE। तो लास्ट में अगर मैं समराइज करूं तो हमारी सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल तीनों ब्रांचेस की कुछ पोस्ट यहाँ पर आई है और इसको अप्लाई करने के लिए जो स्टार्ट एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है वो थर्टी फर्स्ट मार्च से स्टार्ट हो रहा है। ये हमारी जो पोस्ट है वो सब Assistant Engineer की है और कहाँ पर है, West Bengal Municipal Service Commission.
और जो एग्जामिनेशन सेंटर होगा और जो पर्सनैलिटी टेस्ट होगा वो वो कलकत्ता में ही होगा। और हमने देख लिया कि अप्रैल थर्टीएथ अप्रैल इसका लास्ट डेट होगा फॉर्म फिल करने के लिए। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट रहता है इस वैकेंसी रिलेटेड, क्योंकि इसमें सारा सिलेबस और सारी चीज़ें अच्छे से क्लैरिफाई कर दी है, लेकिन फिर भी कोई डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और भी जो वैकेंसीज आती रहेंगी, ऐसी कुछ नई अपडेट आती रहेगी, वो हम लोग आपके साथ आ, इस चैनल पर शेयर करते रहेंगे। चलिए मिलते हैं ऐसे ही आने वाले और सेशन में। Thank you everyone.